सिर्मौर जिला में होम कॉरिंटीन में रह रहे सभी लोगों को आयूरवेद विभाग के जरीए जिला प्रिशासन आयूश केट पहुंचाएगा आयूश केट शरीर की प्रतिरोधक शमता को बढ़ाएगी सिर्मौर में इस समय 2570 लोग होम कॉरिंटीन में हैं सिर्मौर जिला में होम कॉरंटीन में रहे रहे लोगों पर प्रशासन की पूरी नजर रहेगी सिर्मौर जिला में करीब 2570 लोग मौजूदा समय में होम कॉरंटीन में हैं आयर्वेदिक विवाग के करमचारी होम कुरंटीन में रह रहे सब ही लोगों से मुलाकात करेंगे और जरूरी हिदायते देने के साथ साथ उन्हें आयोश किट भी प्रदान करेंगे उपायुक्त सिर्मोर डॉक्टर आरके परूथी ने बताया कि आयोश किट को देने का मकसद यही है कि होमियोपैथिक मेडिसिन के जरिये कैसे इन लोगों के शरीर की प्रतिरोधक शमता को बढ़ाया जा सके होम कॉरिंटीन में रह रहे लोगों को प्रशासन द्वारा साफ हिदायतें दी गई हैं कि वे उनके लिए जारे निर्देशों का पालन करें उपायुक ने कहा कि यदि कोई व्यक्ति होम कॉरिंटीन का उलंगन करता है तो उसके खिलाफ कानूनी कारवाई भी अमल में लाई जाएगी मासक कैसे यूज करना है उसके प्रवार के लोग ठीक रहे हैं उसके लिए हम सारे घर को जैसे माने मुख्यमंतरी मोदय ने एक ओपरेशन निगहा के रूप में कारियर स्टार्ट किया था तो हमारी ये भी सर्वलेंस रहेगी इसमें आरे दिवाग जितने भी होम करिंटेन में लोग हैं सबी से मुलाकात करेगा उस फैमली में जो भी दस साल से निचे के बच्चे हैं या साथ साल से उपर जो भी वरिद हैं जो भी मारा वल्लनरिवर सेक्षन है जो हो सकता आने वाले समय में इस वारिस के अटैक में आ सकता है उन सबी के लिए इमनिटी बुस्टर के तोर पे काड़ा है जिसमें संसमनी वटी है और इसमें हमोपैथिक मेडिसन भी है उसका पूरा प्रोटोकॉल बना के पूरा कित बना के उसमें डाला हुआ है सिटी चनल के लिए नाहन से सतीश शर्मा की रिपोर्ट